हमारा डेलिगेशन कॉंग्रिस की तरफ से अभी अभी चुनाव आयोग से आया है पांच मुख्य मुद्दे हमने उठाए उनके समक्ष चुनाव आयोग ने हमें बहुत ध्यान से सुना है और आश्वस्त किया है कि कुछ केसिज में एक्षिन शुरुआत कर दी गई है कुछ म में चल रही है तहकीकात पहला मुद्दा था जो हमने पहले ही उठाया था कि चुनाव के दौरान एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें सबसे ज्यादा भारतिय जिसका इस्तमाल करते हैं यानि भारतिय रेलवेज उनके टिकेटों उनके अलग-अलग कागिसों के ऊपर मानने बदा सब्सक्रान मंत्री हों एक ऐसे प्रक्रिया में जो भारत के सेंकडों करोडों लोगों के साथ जुड़ी है यानि भारतिय रेलवेज तो निश्यत रूप से यह समतल जमीन लेवल प्लेइंग फील्ड जो अती आवश्यक है गंतंत्र लोकतंत्र में एम सी सी के दौरान उसक इसका एक गंभीर मत लिया गया है चलाब आयोग द्वारा और उन्होंने प्रक्रिया शुरू करती है और हमें आचा और विश्वास है कि या तो यह पतिबंदित हो गई है या होने ही वाली है तुरंद रुपनी चाहिए क्योंके यह बिल्कुल धरातल को अनीवन कर देती ह पराबरी से हटा देती है दूसरा जो आपके समक्ष पप्लिक डोमेन में आया अत्यंत्र विचित्र बाद है कि मानने पदानमंत्री जैसा उच्छ पदासीन व्यक्ति अपने खुद के हेलिकॉप्टर में इतना बड़ा ब्लैक बॉक्स लेके उतरता है यह करनाटक का विश के चार या पांच दिन पहले हम लोग सब आये थे और बताया था चुनाव आयोखों के अरनाचल प्रदेश में एक तरफ मुक्यमंत्री उपर मुक्यमंत्री असात्तारूर पार्टी के अध्यक्ष बैटे हैं और उनसे सौ दोसो मीटर दूर एक गाड़ी में लगबक दो कर सब्सक्राइब तो ब्लैक बॉक्स की आवशकता किया कि पदानुंत्री के साथ ही जाए इसकी तहकीकात अती आवशक है आज तक हमें कोई संतोज जनत जवाब नहीं आया है पीजेपी से चुनाब आयोग को हमने कहा कि इसमें विलंब नहीं होना चाहिए बलकि आम तोर पे अगर आप और हम शोटा हो बड़ा हो नीला हो लाल हो या काला बॉक्स हो कोई बॉक्स लेकिए घुमने लगे दिल्ली की चरकों में भी और वास्तव में अगर हम चले यहाए जाए पीछे छुपकर यह गैर कानोनी काम जो सत्तारूर पाटी कर रही है उस फुरक्षा चक्र के पीछे यह अत्यंत देनिय है भर्सता योग्य है और तुरंत इस पे तैकीकात होकर एक घोशना होनी चाहिए चुनाब आयोग द्वारा कि सही तत्थ्य क्या है तीसरी बात जो हमने बताई वो बड़ी रोचक है आपको याद है कि बारा तारीक को हम ही लोग आये थे और मेरा सभाग्य था कि कांग्रिस तरफ से मैं दलील की थी कि वीभाजन की घणात्मक वक्तव आ रहे हैं और बारा तारीक को हम तीन वक्तव ए लाए थे एक ही दिन की रोग बोले गए थे दान्देद में पदानमंत्री द्वारा, लतूर में अमिच्छा द्वारा, मेरट में स्री बिश्थ द्वारा, जो घरनात्मग हैं, वेमनस्य फैलाते हैं, विवाजन करते हैं। इनके उपर, हमारी बालातारिक की दलील के उपर, बलकि हमारी दलील को मानते हुए, चुनाव आयोग ने कल एक बहुत अधी महत्वपूर आदेश पास किया है, शायद पहली बार सतंत्र भारत में, कि आप अमुक दिनों के लिए कैम्पेंट से वंचित रहेंगे, अगर आप इस प्रकार के वक्तव देंगे, तो हमारी दलील आज इस तीसरे रेप्रेसेंटेशन में बड़ी सरल थी, किसाब सिधान्त आपने मान लिया है, यानि सिधान्त अब स्थापित हो गया है, चुनाव आयोग के एक ओर्डर द्वारा, कल वाले ओर्डर द्वारा, जब सिधान सिधान्त स्थापित हो गया है, तो आपने अभी तक एक्षन मानने प्रदानमंत्री और मानने सत्तारूर पार्टी के मानने अध्यक्ष के विरुद्ध क्यों नहीं लिया है, सिधान सबके लिए सर्वोपरी है, कानून सबके लिए बराबर है, आप कितने भी उचे हो, और यह आवश्यक है कि तुरंक विशेश रूप से अमिट शाह जी को रोका जाए कैम्पेंज से, क्योंकि जो उन्होंने वक्तव्य दिये हैं, वो भद्धे हैं, घनात्मक हैं और MCC का उलंगन हैं, यह बात हमने दोराई और उन वक्तव्यों में एक-दो वक्तव्यों और सब्सक्राइए, अब हमारे पास प्रिसिडेंट है कल के ओर्डर का, चौथा हमारा रेप्रेजन्टेशन था करूर के विशे में, करूर में हमारी कॉंग्रिस की प्रत्याशी है, मिस जोती मनी, उन्होंने लिखित कंप्लेंट की है, इसके दो पक्ष है, एक तो के वहां के जो सत्तारूर पार्टी है, वहां की कारे करता, उनको दिन भर कैम्पेनिंग से अवरुद रखते हैं, अब्स्ट्रक्ट करते हैं, रोक थाम करते हैं, व्यवदान पहुशाते हैं, दूसरा, जब वो इसके बारे में कंप्लेंट करती हैं, तो वहां के जो रिटर्निंग हैं, वो किसी रूप से सहयोग नहीं करते, उल्टा सहयोग तो दूर, बाधा हटाना तो दूर, उन्होंने उनको धंकी दी है, कि हम आपके विरुद, यानी प्रत्याशी जोतिमनी के विरुद, F.I.R. लॉच करेंगे, तो हमने कहा है, कि इस प्रकार की प्रक्रिया के लिए तुरंत जाच करें चुनाव आयोग, वहां के रिटनिंग आफिसर को अगर अवश्यक हो तो हटाए, और ऐसे चीजों में प्रतिबंद लगाए, जो सीधा तरफदारी है, अंतिम बात, हमारा पांचवा रेप्रेजेंटेशन, मैंने खुद ने कहा चुनाव आयोग को अभ जानी मानते हैं, BJP के अध्यक्ष और नेता सत्ती सहब हिमाचल प्रदेश में, जो उन्होंने शब्द का प्रयोग किया है, वो इतना भद्दा है, इतना घडात्मक है, इतना गटर के लेवल का है, कि मैं आपके सामने दोरहा नहीं सकता, लेकिन उससे भी ज्यादा चिंता जनक बात जो है, चिंता जनक कहें, गहर कानूनी कहें, कि किसी रूप से खेज प्रकट करना तो दूर, माफी मांगना तो दूर, बविश्य में वापिज नहीं दोराने की बात करना तो दूर, ये व्यक्ति बेश्वरमी से खुले रूप से कहता है, कि मैं किसी रूप से जाहुल गांदी विरोध करते हैं मेरे पधाल मंत्री का, मैं समस्ता हूं अगर ऐसा व्यक्ति इस शट्का प्रयोग करें तो हमारी पार्टी में मोदी जी नहीं करेंगे, मोदी जी से आशा नहीं की जा सकती, लेकिन हमारी पार्टी में 30 सेकिंड में उसको लंबित करके अटा नहीं लिए और उन्होंने मनाई नहीं किये, मैंने नहीं कहा, ये शर्म की बात है, ये बीजेपी के सही चाल, चरित्र और चेहरे को दर्शाती है, उसकी सही पहचान है और हम इसकी भरस्ता करते हैं और चुनाव आयोग से मांग करते हैं कि तुरंत ऐसे व्यक्ति पे प्रत जोने वहां जाकर एक बयान दिया है, वह ये कहा है अलप संख्यकों को कि आप आप संख्यक नहीं बहु संख्यल है, आपको बात्पे की कोशिश की जा रही है, आप बटे नहीं एक जूट होकर गोट करें, तभी तारीक अन्वर्ट जीतेंगे, क्या इस तरह के बयान पाप जिनके बारे में मैं आपके सामने अवगत कर रहा हूं, उसके तुलनात्मक रूप से तो मुझे कुछ भी नहीं लगता इसमें, अगर आपको ये दर्द इस पर हो रहा है, आपके लोगों को इस पर दर्द हो रहा है, तो आप समझ सकती हैं, कि जिन वक्तवियों का उधारन मैं नहीं दिया है, वो तो चरम सीमा को पार करके एक दूसरे देश पर पहुंच गये हैं, आजम खान के बयान आया, उस बयान को आप कैसे देखते हैं, कौन सा बया, आजम खान ने एक बयान को रहा है, जैप्रदा के बयान है, हमने, मैंने खुद ने उसी दिन AICC में उसकी निंदा की थी, भर्स्ता की थी, उसके बाद चुराव, हम लोग दोहरे मापड़न नहीं अपलाते हैं, दोगली आवाद में नहीं बोलते हैं, मैंने खुद ने ऑफिचर चैनल से किया है, और उसके बाद चुराव आगर पदिपन लगा दिया है, क्या मोधी जी ने मिस्ट सथी को रोका है तीन दिन से, एक मंगले देशे दिल मैंकर के प्रचार की कंप्लेन आए है, क्या मेरे से पूछ रहे हैं, पहले आप तथी अवगत कर लीजिए, मेरे पता नहीं इसके बारे में मैं टिपनी नहीं कर सकता, लेकिन मेरे को पता नहीं कि किसी भी देश का व्यक पाले सर्? कि इस बारे करेंगे लिए दिए फिर तो नहीं है इसे नी बुलिए आपके लिए पूचिक झाल तर फिर विट रेमेद नेंगेश्ट लेक्षित करने सब्सक्राइब। परचब रहा है तो उस पर कॉंग्रस का ओफिशन स्टैंड क्या है शकील एमद की उमीदवारी पर अभी तक अंतिम तिथी विड्रॉल की नहीं आई है उसके बार बात करें और एक लखनव को लेकर के सर कि लखनव में पूनम सिना ने समाजवादी पार्टी जोईन की कहा जा अगर मिलता तो युप आप्टे सब्सकिर करें लिए बात देभाज में इस पेकुलेशन प्रेस के सामने निर्थ्क है ऐसी कोई बात में न सुनी है न मेरे संग्यान में है जब कुछ जरूत होगी तो इस विशे में चर्चा करेंगी अभी कोई आसी जशे में चर्चा करने क्या हुचक तनली